आज मैं आपको बताने मालो कि आप इस्टाग्राम पर पुराने स्टोरी को वापिस कैसे ला सकते हैं तो कई बार ऐसा होता है कि हम कई समय पहले इस्टाग्राम पर कुछ इस्टोरी अपलोड करते हैं और किसी कारण से हम उसको वापिस लाना चाहते हैं तो यहाँ पर कैसे ला सकते यह मैं आपको बताने लगू तो यहाँ पर लाने के लिए सबसे पहले आपको अपना जो Instagram एकाउंट है इसको इस परकाश से ओपन करके यहाँ पर प्रोफाइल पर आपको क्लिक करना है और फ्रोपेल पे जब आप क्लिक करते हैं तो आप अपने होम पेज के अंदर चले जाते हैं और यहाप पर आने के बाद आपको यहापे मिलते हैं आयलेट्स जो कि यहापे आप दे सकते हैं तो आपको सबसे लाश्ट में जाना है और लाश्ट में यहापे आपको मिलता है न पुरानी स्टोरी को वापिस लाना चाहते हैं तो इस परकार से आप उपर जा सकते हैं जैसे ही आप उपर जाते हैं वैसे ही आप पिछले दिनों में जाते हैं मतलब जो दिन गए है उसके दिनों में जाते हैं तो या पर आपकी जो पुरानी स्टोरी है जिसको आप वापिस लाना चाहते हैं वो या पर आप ला सकते हैं जैसे कि मुझे ये वाली जो स्टोरी है वो मुझे वापिस लाने है या फिर कई समय पहले की कोई भी स्टोरी लाना आप चाहते हैं तो आप ऐसे उपपर जा सकते हैं परन्तु मैं अभी की कोई स्टोरी लाना चाहता हूँ या फ इसका कोई भी नाम देदेना है और नाम देने के बाद आपको done पे क्लिक करना है जैसे ही आप done पे क्लिक करते हैं तो आपने जो भी अभी story आपने done की थी वह यहाँ पर आपको आयलेट के अंदर सबसे फर्स के अंदर आपको मिल जाता है आप यदि उसको देखना चाहते हैं तो इस परकार से आप उसको देख सकते हैं और देखने के बाद यदि आपको लगता है कि आपको यह जो इस्टोरी है इसको वापिस इस्टाग्राम पर रखना है तो यह पर डाउनलूट कर सकते हैं तो जैसे कि मैं इस एप की सहता से स्टोरी को डाउनलूट कर लेता हूं तो यापर आप दे सकते हैं मिरी स्टोरी डाउनलूट हो चुकी है फिर हमें वापिस किया करना है कि अपना जो Instagram एकाउंट है इसके अन्दर जाना है और जाने के बाद या पे आप अपनी story के अन्दर जाके या पर उपपर जैसे करते हैं तो या पे आपकी पुराने story है वो या पर आपको मिल भी जाते है साथ में यदि आप अपनी story को upload करना चाहते हैं upload भी इस परकास से कर देते है और फिर यदि आपको लगता है कि आपके अपने जो पहले आपने iLets या पर रखेते तो उसको यदि आप delete करना चाहते हैं तो इस परकास से आप इस पर click करके इस iLets को फिर delete भी कर सकते हैं यदि आपको इस वीडियो से कुछ help मिली हो तो प्लीज आप माई YouTube चैल को subscribe करना न बूले और वीडियो पसंद आए तो like और share चरूर करें थैंक यू